जय श्री राम मित्रों, मैं seema rohilla, मेरे चैनल maa ki rasoi पर आपका स्वागत है। आज हम लेकर आए हैं कॉर्न और ओट्स के आटे से बना बहुत ही यमी सा नाश्ता। ये बहुत ही अच्छी लॉलीपॉप है, कबाब हैं, टेस्टी टेस्टी से ये हमारे बॉल्स बने हैं, बहुत ही यमी हैं। जहाँ पर हमने ना Maida, ना कॉर्नफ्लावर, ना ब्रेड क्रम्ब का यूज़ किया है, तो देखते ही मज़ा आ गया। यहाँ पर हमने बॉयल आलू लिए हैं चार मीडियम साइज़ के, Spring Onion, fresh Onion, और हमने लिए है आधी Carrot जो बहुत बारीक बारीक काट के रखी हुई है। आपको इस बात का ध्यान रखना है, बहुत ही बारीक काटनी है सब चीज़। धनिया पत्ती और पुदीना पत्ती हमने लिए हैं स्वीट कॉर्न जिन्हें बॉईल करके रखा है, ओट्स का आटा बना के रखा है, बारीक अदरक और एक हरी मिर्च। यहाँ पर हमने स्वीट कॉर्न को हल्का दरदरा ग्राइंड कर लिया है, इसमें हमने पानी को ऐड नहीं किया है। जो हमने कॉर्न उबाले थे उसके बाद में हमने इसे छान के ग्राइंडर में ग्राइंड कर लिया। तो यहाँ पर हमारे चार मीडियम साइज़ के आलू हैं जिसे हमने उबाल के थोड़ा ठंडा करके और मोटी साइड से ग्रेटर से घिस के रखा हुआ है। अब ये ठंडे आलू हैं हमारे, और साथ ही हमने ये कॉर्न एक बॉल लिए हैं। अभी हम थोड़ा डालें, थोड़ा हम बाद में डालेंगे। हमारे आलू तो वैसे ड्राई हैं, आ, किसी किसी के थोड़े चिपचिपे या पानी ज़्यादा ले ले होते हैं। तो यहाँ पर हम आटा भी इसी तरीके से अभी थोड़ा कम क्वांटिटी में डाल रहे हैं, बाकी हम बाद में डालेंगे। सारी ही सब्जियों को बाइंड करने के हिसाब से देख करके डालेंगे। साथ ही हमने लिए हैं धनिया पुदीना पत्ती जो बारीक काट के रखी है। सारी ही सब्जियों को मैं बार बार कहूँगी बारीक ही काट के रखें ताकि बॉल्स या जो भी शेप आप दें वो आसानी से आप दे सकें, अच्छे तरीके से आपका जो भी शेप है वो बन पाए। तो यहाँ पर हमने ले रही है Spring Onion, वो भी बहुत थोड़ी सी ही ली है। ये आप Carrot, आप इसमें रेड बेल पेपर का यूज़ कर सकते हैं, ग्रीन Capsicum, बीन्स, आपके पास जो सब्ज़ी अवेलेबल हो आप उसका यूज़ कीजिए, या आप जो सब्ज़ी ज़्यादा पसंद करते हैं आप उसका यूज़ कीजिए। अदरक और एक हरी मिर्च, अदरक भी हमने बारीक घिस के रखा है, आप इसमें लहसुन का भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर कश्मीरी लाल मिर्च, सारे मसाले स्वाद के अनुसार और पसंद के अनुसार डालें। काली मिर्च, जो मसाले आप नहीं पसंद करते आप उसको ना डालें या कम डालें। रोस्टेड ज़ीरा पाउडर, धनिया पाउडर। आप इसमें डालेंगे जो रेगुलर लाल मिर्चें हैं जो हम यूज़ करते हैं वो वाली। आप इसमें रेड चिली फ्लेक भी डाल सकते हैं। हल्दी पाउडर डाल रही हैं, मिक्सर। आप इसमें कोई भी मसाला जो आप पसंद करते हैं, मैं बार बार कह रही हूँ वही डालें। तो यहाँ पर हम डाल रहे हैं साथ ही खटाई यानी अमचूर पाउडर, स्वाद के अनुसार नमक, एक चम्मच नमक है।
आप इसमें कोई भी चीज़ घटा या बढ़ा सकते हैं जो आप मसाले पसंद करते हैं या वेजिटेबल पसंद करते हैं। अब हम सारी इस चीज़ों को मिक्स करेंगे। तो मैंने बताया मेरे आलू बहुत अच्छे हैं, ज़्यादा चिपचिपे नहीं हैं, तो इसमें मैं जो आटा या कुछ भी और चीज़ें नहीं डालूँगी। तो जो मेरे पास है, जो मैंने रख रखा है, इतना ही डालूँगी। अगर बाई चांस आपका जो आलू है थोड़ा चिपचिपा है, पानी वाला है, तो आप उस कंडीशन में जैसे मैंने जितना मेज़रमेंट में लिया हुआ है, आप अगर इससे ज़्यादा की ज़रूरत हो तो आप उसका भी यूज़ ज़रूर करें। आपको एक अच्छा डो बनाना है, जैसे कि आप अच्छे से बढ़िया रोटी बनाने के लिए अच्छा डो लेते हैं, बनाते हैं या पूरी बनाने के लिए लेते हैं, तो इस टाइप का डो जिससे कि आपकी जो भी चीज़ आप बना रहे हैं वो बढ़िया से बाइंड हो जाए। तो इस तरीके से आपको उन चीज़ों को ऐड करना है। तो अब यहाँ पर जो मेरा आटा है वो आटा और कॉर्न मैं इसमें सारा ही ऐड कर दूँगी और उसकी ज़रूरत है और सारी ही चीज़ें बढ़िया मिक्स हो जाएंगी। तो यानी कि चार मीडियम साइज़ के आलू और एक बॉल कॉर्न और एक बॉल ही ओट्स का आटा हमारा सारा ही यूज़ हो रहा है। और एक हमारा अच्छा सा डो इसमें देखिए अब ये आटा हमारा अच्छे से बनने लगा इस तरीके से। ये देखिए अच्छे से आटा लग पा रहा है। अब मुझे किसी भी चीज़ की एक्स्ट्रा ज़रूरत नहीं है। तो अब हम इसे हल्का सा ऑयल डाल के इसको चिकना कर लेंगे और इसको बढ़िया से सेट कर देंगे। और इसे सेट करने के बाद आप 10 से 15 मिनट फ्रिज में भी रख सकते हैं, तब ये और अच्छे से सेट हो जाएगा। तो यहाँ तक को ग्रीस कर लेंगे एक बार ऑयल से, ताकि हम जो बॉल बनाएं वो बढ़िया से हमारी बन पाए। एक बार का ग्रीस करने के बाद हम 2-3 बॉल बड़े आराम से बना सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर आप कोई भी शेप दीजिए, आप बॉल बना लीजिए, चाहे कटलेट बना लीजिए या फिर कोई और शेप भी बनाना चाहते हैं तो आप वो भी बना सकते हैं। बॉल्स को छोटा या बड़ा, जिस तरीके से आपको जो भी चीज़ पसंद आती हो आप उस शेप में इसको बना लीजिए और सारे ही बॉल्स को इस तरीके से बना के तैयार कर लीजिए। साथ ही गैस पर हमने चढ़ा दिया है घी को गर्म होने के लिए, जिसमें हम इसको फ्राई करेंगे। तो इस तरीके से सारी बॉल हमारी रेडी हो गई हैं। सबसे अच्छी बात है दोस्तों, यहाँ पर हमने ना ब्रेड क्रम्ब यूज़ किया है, ना Maida, ना कॉर्नफ्लावर। हमने इसको हेल्दी बनाया है। जैसे कि इन दिनों में बाहर की चीज़ों पे हम भरोसा नहीं कर सकते, घर में ही हम अच्छी और हेल्दी चीज़ बनाएं। जब हमारा मन कर रहा है कुछ बाहर का खाने का तो हम घर में ही क्यों ना हेल्दी सी और टेस्टी सी चीज़ बनाएं। तो यहाँ पर हमारा ऑयल अच्छे से गर्म हो गया है। पहला हमने एक टेस्ट करने के लिए डाल दिया, देखिए बढ़िया से सीख रहा है और फटा भी नहीं है। तो हम बाकी के भी इसमें डाल सकते हैं। यहाँ पर हमारी फ्लेम जो है हाई टू मीडियम रहेगी, सिम फ्लेम पर हमें नहीं सेकना, नहीं तो ये घी ले लेंगे। तो हमारी एकदम करारी सी बॉल बन के तैयार हो गई है। इस तरीके से हल्के हाथ से चलाते रहेंगे, ज़्यादा अल्ट पल्ट भी नहीं करेंगे और सारी बॉल्स को गोल्डन फ्राई करके निकाल लेंगे। जैसी आप पसंद करते हो, जितना आप करारा पसंद या डार्क ब्राउन, हल्का ब्राउन, जैसा भी आप पसंद करते हैं उस तरीके से आप इसको सेक के तैयार कर लीजिए। तो ये देखिए गर्मा गर्म सारी ही बॉलें, बढ़िया सी करारी बॉलें हमारी बन के तैयार हो रही हैं।
ये मार्केट के जो मिलते हैं ना कबाब, उनसे भी ज़्यादा यमी हैं, बहुत ही टेस्टी हैं। तो घर में ही अच्छी अच्छी चीज़ें बनानी चाहिए, मार्केट से क्यों लेकर आनी। बढ़िया सी गर्मा गर्म और करारी करारी चीज़ें जब आपका मन करे तब आप बनाइए, खुद खाइए, बच्चों को खिलाइए। तो हमारी ये सारी ही कॉर्न बॉल्स तैयार हो गई हैं। ये देखिए, लग रही है ना आकर्षक। अगर आपको ये अच्छी लगे तो प्लीज़ कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें, बताएं कि आपको ये कॉर्न कॉर्न बॉल कैसी लगी। तो देखते हैं यहाँ पर हम इसे एक, ये देखिए इस तरीके से मैं इसको कबाब के तरीके से इसको प्रेजेंट कर रही हूँ। आप किसी भी स्टिक में कर लीजिए, खाने में आसान होगी और मैं क्या बताऊँ, बहुत ही टेस्टी सी बनी है ये कॉर्न बॉल हमारी। तो मेरे बेटे को तो ये लॉलीपॉप भी बहुत अच्छी लगी, वो तो उसको लेके ही घूमता रहा, सबको ही बहुत यमी लगी। तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इससे पहले मैंने बॉडी को डिटॉक्स करने के लिए काफ़ी रेसिपी डाली है, अच्छी सी स्मूदी डाली है और साथ ही मैंने व्रत स्पेशल काफ़ी सारी मिठाइयाँ और डिशेस डाली हैं, जो आप जैसे इडली सांभर मैंने रिसेंटली डाला हुआ है, बहुत ही यमी है वो। आ, मेरी स्वीट्स की लिस्ट भी बहुत अच्छी है। आप लोगों ने मुझे बहुत प्यार दिया है, बहुत ही मेरी वीडियोस को सराहा है, तभी मैं इस मुकाम तक आ पहुंची हूँ। तो मैं आपका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ। ये देखिए बहुत ही टेस्टी सी बॉल बन के हुई है तैयार। तो आप ज़रूर ट्राई कीजिए, मैं बार बार कहूँगी। आप मेरी सारी प्लेलिस्ट ज़रूर चेक कीजिए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर कीजिए और कमेंट करके बनाने के बाद ज़रूर बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। और अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिए, ताकि मैं ऐसी ही और अच्छी अच्छी वीडियोस आपके लिए लाती रहूँ। तो मिलते हैं अपनी अच्छी अच्छी नई नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।